आज एक नई पॉपुलेशन इकोलॉजी की क्विज़ लेके हाजिर हुआ हूँ। ये पॉपुलेशन ग्रोथ कर्व्स पर आधारित है और जो Survivorship कर्व्स को बताएंगे। जैसे कि the first question is a highly convex curve, typical type one curve is characteristic of the species in which. तो ये हाईली कॉन्वेक्स कर्व होता है और इसकी खासियत ये होती है कि इसमें mortality rate is low until near the end of the life span. जब तक व्यक्ति की उम्र का आखिरी हिस्सा नहीं पहुंच जाता या जब तक व्यक्ति की उम्र पूरी नहीं होने लगती तब तक ये इसमें मॉर्टेलिटी रेट बहुत लो रहती है। आप इस बात को यूं भी समझ सकते हैं कि mortality rate is low in young stage. शुरुआत में मॉर्टेलिटी रेट कम, रेट कम होता है और मॉर्टेलिटी रेट बाद में ज़्यादा होता है। So the answer of the first quiz question is option A. इसी टाइप से a highly concave curve type three curve is characteristic of those species where the mortality rate is high during the young stages. Option A is correct. यानी यहाँ पर मॉर्टेलिटी रेट हाई हो जाता है यंग स्टेजेस में। तो अगर आप गौर से देखेंगे तो जो नॉर्मल ह्यूमन बींग्स हैं उनमें टाइप वन कर्व चलता है और जैसे ऑयस्टर हैं, सेलफिश हैं, इन ऑर्गेनिजम्स में ये highly concave curve, type three curve, ये Survivorship कर्व चलता है। तो Survivorship कर्व तीन टाइप के होते हैं, type one, type two and type three. Type one mortality rate आपने देख लिया कम होती है यंग स्टेज में। Type two mortality rate young stage में ज़्यादा होती है, ये टाइप थ्री कर्व होता है। और थर्ड आता है टाइप टू कर्व। ये टाइप टू कर्व होता है, इसमें मॉर्टेलिटी रेट कांस्टेंट होता है एट ऑल एज ग्रुप्स। ये टाइप टू होता है कर्व। यहाँ पर टाइप थ्री कर्व अगर दिया हुआ है तो टाइप थ्री कर्व में ऑप्शन सी करेक्ट होगा, <coughs> mortality rate is high during the young stages. लेकिन मेरे ख्याल से यहाँ पर टाइप टू कर्व होना चाहिए। ये क्वेश्चन बनाने में थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है। मैं टाइप वन पहला है टाइप वन, दूसरा है टाइप थ्री, तीसरा आता है टाइप टू। और टाइप टू का आंसर होता है mortality rate is constant at all age groups. तो इसका आंसर बी ऑप्शन होगा, ये टाइप टू कर्व होगा। अभी मैं इसको ये सुधर जाएगा, टाइप टू कर्व हो जाएगा। चौथा क्वेश्चन देखते हैं, this curve is typical of several birds species and of human being expose to poor nutrition and hygiene. तो अगर पुअर न्यूट्रिशन है और साफ सफाई अच्छे से नहीं है तो ऐसे ह्यूमन बीइंग्स में जो है वो टाइप टू कर्व चलता है, यानी कि ऑप्शन सी। और कुछ बर्ड्स, काफ़ी सारी बर्ड्स स्पीसीज ऐसी होती हैं जिनमें mortality rate is constant at all age groups, सभी प्रकार के एज ग्रुप्स में मॉर्टेलिटी रेट कांस्टेंट होता है। तो इस Survivorship कर्व्स को समझने के लिए आपको कर्व वन, कर्व वन के बाद कर्व थ्री, उसके बाद कर्व टू, ये मैं इसको सही कर दूंगा, ये टाइप टू कर्व है। टाइप टू कर्व का आंसर होता है मॉर्टेलिटी रेट is constant. और ये ए, कुछ बर्ड्स और ह्यूमन पुअर न्यूट्रिशन में टाइप टू कर्व चलता है। Which of the following curve is known as death at senescence? Death at senescence curve यानी कि late mortality. Mortality rate is low in young and high at maturity, यानी कि टाइप वन, यानी कि हाईली कॉन्वेक्स, यानी कि type one, option A is correct. फिर से आप समझ लीजिए, mortality rate is low in young stages type one, high at young stages type three, constant at all age groups type two. तो फर्स्ट का एग्जाम्पल है मैन, थर्ड का एग्जाम्पल है ऑयस्टर, और सेकंड का एग्जाम्पल है several birds species. Six question को देखेंगे आप तो नेटेलिटी होता है birth rate, birth of individuals in a population, and mortality is death of individuals in a population. तो the answer will be mortality. Birth of, इस छठे क्वेश्चन का आंसर होगा option B, birth of individuals in a population. तो इसमें ये जैसे मॉर्टेलिटी को हम बोलते हैं डेथ रेट, वैसे ही नेटेलिटी को हम बोलते हैं बर्थ रेट। पॉपुलेशन में कितने इंडिविजुअल्स पैदा हुए इसको बोलते हैं नेटेलिटी, जन्म दर हिंदी में बोलते हैं बर्थ रेट, जन्म दर is natality.
Type 1 survivorship curves belong to, type 1 survivorship curve belong to, type 1 का मतलब है कि बार बार रिप्रोडक्शन कर लेना, यानी आइटेरोपैरिटी। आइटेरोपेरस को हम लोग पॉलीकार्पी भी बोलते हैं, यानी कि production of many individuals in the life, यानी पूरे जन्म में कई बार रिप्रोडक्शन कर सकते हैं, जैसा कि ह्यूमन बींग्स में होता है। प्लांट्स में इसको पॉलीकार्पी भी कई बार कह दिया जाता है। तो ये आइटेरोपैरिटी है। आइटेरोपैरिटी में टाइप 1 Survivorship कर्व आते हैं, यानी मैन आता है, यानी कि इसमें आता है जो रिप्रोडक्शन बार-बार कर सकते हैं, यानी प्लांट्स के केस में इनको हम पॉलीकार्पी भी कई बार कह देते हैं। तो ये आंसर इसका हुआ iteroparity. Semelparous strategy refers to, अगर सेमलपेरस की हम बात करेंगे तो अभी हमने ऊपर बताया था आइटेरोपैरिटी का मतलब हुआ बार-बार रिप्रोडक्शन कर सकते हैं। सेमलपेरिटी का मतलब हुआ reproduction once in their life, life में सिर्फ एक बार रिप्रोडक्शन करते हैं। इसको हम प्लांट्स में मोनोकार्पी भी कह सकते हैं। तो semelparous strategy type 3 curve का करेक्टरिस्टिक होता है। तो टाइप 3 अगर हो रहा है तो एक बार रिप्रोडक्शन करेंगे, टाइप बार बार रिप्रोडक्शन करेंगे तो ये आइटेरोपेरस है, आइटेरोपैरिटी है, और इसका आंसर होगा टाइप 1। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 8 का आंसर होगा, the question number 8, the answer of question number 8 is option C, type 3 curve. Semelparous strategy refers to polycarpy, sometimes polycarpy, bar bar reproduction करना, एक बार रिप्रोडक्शन करना। आइटेरोपैरिटी बार बार, सेमलपेरस एक बार। तो semelparous belongs to type 3 curve. Plants में monocarpy is used instead of semelparity. Semelparity की जगह कई बार मोनोकार्पी शब्द भी इस्तेमाल हो जाता है, ये बात ध्यान रहे। तो आप समझ गए होंगे आइटेरोपैरिटी यानी कि मेनी टाइम्स रिप्रोडक्शन, सेमलपेरसी, सेमलपेरिटी एक बार। तो मोनोकार्पी को हम प्लांट्स में सेमलपेरिटी कह सकते हैं, हालाँकि प्लांट्स में सेमलपेरिटी वर्ड इस्तेमाल नहीं होना चाहिए, प्लांट्स में मोनोकार्पी या पॉलीकार्पी ही इस्तेमाल होना चाहिए। तो answer is option A, semelparity.
और ये आप देखेंगे in type two curve, type two curve में mortality rate is high during the mortality rate is constant at all age groups. तो ऊपर जो क्वेश्चन अभी गलत हुआ था जिसमें टाइप थ्री लिख दिया था हमने, जबकि वहाँ पे टाइप टू होना चाहिए था, तो मेरे ख्याल से ये मैंने सुधारा है, लेकिन अभी पूरी तरीके से इसमें इम्प्रूवमेंट नहीं हो पाया। बहरहाल क्वेश्चन टेन इज़ करेक्ट, इसमें ऑप्शन, इसमें आंसर होगा option C, mortality is constant at all age groups. This is type two curve, ये टाइप टू कर्व है। तो इसका आंसर होगा option C, mortality is constant at all age groups. So this is type two curve. तो मुझे उम्मीद है Survivorship कर्व्स आपको काफ़ी हद तक समझ में आए होंगे। Thank you.